हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं सीरीज़ कनेक्शन कैसे किए जाते हैं और इसके लिए हम चार बल्ब का यूज़ कर रहे हैं। तो हमने चार होल्डर ले लिए हैं और इसके लिए हमें चार बल्ब की ज़रूरत पड़ेगी, तो हमने चार बल्ब भी ले लिए हैं और चार बल्ब का हम आपको सीरीज़ कनेक्शन करके बताने वाले हैं कि इसके कनेक्शन कैसे किए जाते हैं। हमें कुछ वायर्स की ज़रूरत पड़ेगी, हमने वायर्स भी ले लिए हैं और अब हम आपको दिखाते हैं कि जो सीरीज़ कनेक्शन का सर्किट डायग्राम होता है वो कैसे होता है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे जैसे चार बल्ब हैं, चार लैंप लगी हुई हैं और इनके हमें सीरीज़ कनेक्शन करने हैं। तो जो हमारे बल्ब होते हैं वो देखिए यहाँ पर जो फेस है, यहाँ पर एक साइड से हमें इसमें फेस देना होता है और उसके बाद जो हमारा बल्ब लगा हुआ है, देखिए ये जो बल्ब है, ये जो हमारा होल्डर है, देखिए तो होल्डर में जो है वो हमारे दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होता है हमारा डीसी में और एसी में एक न्यूट्रल फेस के लिए होता है। तो ये हम एसी के कनेक्शन करने वाले हैं। तो देखिए ये दो टर्मिनल हैं हमारे, तो पहले में हम एक जगह से फेस दे देंगे जहाँ से मेन सप्लाई आ रही है और उसके फिर उसी होल्डर के वन वाले होल्डर से दूसरा टर्मिनल से उठा के जो सप्लाई है बाहर लगा के हम दूसरे वाले होल्डर के एक टर्मिनल पे दे देंगे। फिर उसके बाद जो दूसरा वाला टर्मिनल है उससे उठा के तीसरे वाले पे और तीसरे वाले से उठा के चौथे वाले लैंप पर हमें इसके वायर्स को देना होगा। और फिर लास्ट में जो खाली बचता है एक टर्मिनल, उससे हमें न्यूट्रल को कनेक्ट करना होगा, जिससे हमारे जो सर्किट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से हमने फेस को दिया और यहाँ तक हमारा जो सर्किट है वो कंप्लीट हो गया है। तो जैसे ही हम इसमें सप्लाई देंगे तो हमारा लैंप जो है वो चालू हो जाएंगे। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारे होल्डर्स हैं उनके जो पीछे कवर्स लगे हुए हैं उनको हम निकाल के साइड में रख देंगे, क्योंकि अब हमें इसके कनेक्शन करने हैं तो इसको कवर को हमें हटाना पड़ेगा। तो देखिए हमने सभी के कवर्स को हटा दिया है और अब हम जो वायर्स लेंगे और इसका एक होल्डर से कनेक्शन करना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए हमने एक वायर्स का टुकड़ा लिया है और एक होल्डर के एक टर्मिनल पर हमने इसको कनेक्ट किया है। तो देखिए इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे और इसके बाद जो दूसरा होल्डर से उसको लेंगे और दूसरे होल्डर के एक टर्मिनल पर हम इसको फिर से कनेक्ट करेंगे। तो इसको भी अच्छे से टाइट कर देंगे और इसके बाद जो हमारा एक और वायर का टुकड़ा लेंगे तो हम इस वाले होल्डर को कनेक्ट करेंगे, दूसरा जो हमारा टर्मिनल बचा हुआ है उस पर कनेक्ट करेंगे, जिससे जो हमारी सप्लाई है यहाँ से निकल के और बल्ब से होते हुए इस वाले जो कनेक्टर है इस पर आ जाएगी, जो टर्मिनल है, और उससे निकल के हमारे अगले होल्डर पे चली जाएगी इस वायर की सहायता से। तो हम इसको वायर को कनेक्ट किया। अब हम एक और होल्डर लेंगे और उसको एक टर्मिनल पर इसको फिर से कनेक्ट करेंगे। तो देखिए हमने इसको यहाँ पर कनेक्ट किया और इसको अच्छे से टाइट कर लिया और इसके बाद हम एक और वायर का टुकड़ा लेंगे और उसको इस वाले होल्डर के दूसरा जो टर्मिनल बचा हुआ है हमारा उससे हम इसको कनेक्ट करेंगे और इसके बाद जो हमारा लास्ट वाला होल्डर रहेगा इस वायर को हम उसको कनेक्ट कर देंगे। तो इससे क्या होता है, जो हमारे सीरीज़ कनेक्शन होते हैं तो ये जो कनेक्ट जो जैसे हमारा बल्ब लगता है तो बल्ब से होती हुए हमारी जो सप्लाई है वो दूसरे टर्मिनल में जाती है, जिसमें हमने फेस दे दिया तो फेस निकल के बल्ब के द्वारा हमारा दूसरे टर्मिनल पर सप्लाई को भेजता है और वो ही सप्लाई हमने यहाँ पर दूसरे होल्डर में लगाई है। तो इसी प्रकार से जो सप्लाई है वो बल्ब से होते हुए हमारे दूसरे होल्डर तक पहुँचेगी। तो देखिए हमने सीरीज़ कनेक्शन को कर लिया है, पहले वाले होल्डर के एक टर्मिनल पर दिया, फिर दूसरे वाले होल्डर को वही वायर दिया, फिर दूसरे वाले होल्डर से एक टर्मिनल पर वायर उठाया। इसी प्रकार हमें इसके सीरीज़ कनेक्शन करने पड़ते हैं। तो हमने इसके सीरीज़ कनेक्शन को कर लिया है। अब इसके बाद जो हमारे होल्डर हैं उसमें हमारे दो टर्मिनल खाली बचे हैं, एक इस साइड वाले होल्डर का, एक इस साइड वाले होल्डर का। तो इसमें हमें दो वायर्स को कनेक्ट करना होगा, एक न्यूट्रल के लिए, एक फेस के लिए, जो कि हमें लाइन से कनेक्ट कराना होगा। तो देखिए जो पहला वाला होल्डर है वहाँ पर हम फेस को कनेक्ट करा रहे हैं। तो हमने जो रेड वायर लिया है उसको यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। तो ये जो होल्डर है जो सभी जगह इसमें मतलब तीन होल्डर में हमारी पूरी तरह सप्लाई पहुँच गई है सभी टर्मिनल पे। और ये चौथा वाला है, यहाँ पर हम न्यूट्रल को कनेक्ट कराएंगे। तो जो हमारे सीरीज़ कनेक्शन है अब कंप्लीट हो गए हैं। देखिए अभी कोई भी टर्मिनल जो है वो हमारा खाली नहीं बचा है। दोस्तों सीरीज़ कनेक्शन बिल्कुल आसान होते हैं, कोई भी कर सकता है। अगर आप देखना चाहते हैं, अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो देखिए हमने जो फेस सप्लाई है वो यहाँ पर दी, यहाँ से एक वायर निकाला दूसरे होल्डर में और दूसरे होल्डर से एक वायर निकाल के तीसरे होल्डर में दिया है और तीसरे होल्डर से जो एक वायर निकाला है वो चौथे होल्डर में दिया है और चौथे होल्डर में हमने लास्ट में जो कनेक्टर बचा था वहाँ पर न्यूट्रल कनेक्ट किया है। ये हमारा सर्किट डायग्राम था। इसी प्रकार से हमने इसके कनेक्शन को कर लिया है। तो अब चलिए हम इसमें जो दो वायर्स हैं इसमें हम न्यूट्रल फेज़ की सप्लाई को कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये जो कनेक्टर है इसमें हमारी न्यूट्रल फेज़ की सप्लाई है, तो हम क्या करेंगे इसमें दोनों वायर्स को कनेक्ट कर लेंगे, न्यूट्रल को और फेज़ को। तो देखिए हमने न्यूट्रल को कनेक्ट कर लिया है और फेज़ को भी इसमें कनेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद हम लाइन को चालू करके देखेंगे, होल्डर्स में बल्ब लगा के देखेंगे। तो देखिए हमने जो लाइन्स है वो वायर्स हैं उनको कनेक्ट कर लिया है। अब हमें जो होल्डर्स हैं उनमें बल्ब को लगाना होगा, तो हम सभी बल्ब को लगा लेते हैं। तो देखिए इसके जो कनेक्शन है बहुत ही आसान होते हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं होते, कोई भी कर सकता है। बस थोड़ा सा हमें ध्यान देना पड़ता है। सीरीज़ सीरीज़ में क्या होता है, एक ही वायर चलता है हमारा एक होल्डर से दूसरे होल्डर में, और जो पैरेलल होते हैं उसमें हमारे जो कनेक्शन है वो हर होल्डर में एक न्यूट्रल जाएगा और एक फेस जाएगा। तो हमारे दो टर्मिनल है, एक में हमारा फेस जाता है, दूसरे में हमारा न्यूट्रल जाता है पैरेलल कनेक्शन में। तो देखिए दोस्तों अब हमारे जो चारों बल्ब हैं वो कनेक्ट हो गए हैं। अब हमें जो लाइन है उसको चालू करना होगा और देखना होगा कि जो हमारे बल्ब हैं वो किस प्रकार से सीरीज़ में जलते हैं। तो देखिए अब हमने लाइंस को जब चालू किया है तो जो बल्ब हैं वो चालू हो गए हैं। और इसको हम क्या करते हैं, जो हमारी लाइट जल रही है उसको हम बंद कर देते हैं, जिससे हमारे जो बल्ब हैं वो अच्छे से दिखाई दें आपको। तो देखिए जो बल्ब हैं वो सभी बल्ब अच्छे से जल रहे हैं। तीन बल्ब जो हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, वो हमारे जो बल्ब हैं वो एक समान जल रहे हैं, लेकिन जो चौथा वाला बल्ब है वो हमारा बहुत ही कम जल रहा है। तो इसका ये कारण है कि ये जो तीन बल्ब हैं वो हमारे हैं वो साठ वाट के हैं और ये जो चौथा वाला बल्ब है जो कम जल रहा है वो हमारा सौ वाट का है।
series connection में क्या होता है, हमने जितने भी बल्ब्स को सीरीज़ में कनेक्ट किया है उनमें जो वोल्टेज है वो डिवाइड हो जाता है और जो करंट है वो सेम रहती है, और पैरेलल में जो है वो वोल्टेज सेम रहता है और करंट डिवाइड हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जाके सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारा कोई वीडियो आए इस प्रकार का उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।